नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel hospital Naukri पर। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, अभी हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एग्ज़ाम प्रिपरेशन से जुड़ी सारी वीडियोस, जिसमें हम कोशिश कर रहे हैं दोस्तों आपके सभी टॉपिक्स को कवर करने की, जिससे कि आप इजीली और अच्छे से दोस्तों अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर पाएँ और दोस्तों अच्छे स्कोर को वहाँ पर आप ला पाएँ, जिससे कि आपका जो सीट है वो कंफर्म हो जाए cet exam में या जो भी दोस्तों नर्सिंग एग्ज़ाम में आप बैठने वाले हैं। तो उसके लिए दोस्तों ऑलरेडी हम वीडियोस लेकर आ रहे हैं डेली आपको इसी और इसी तरह दोस्तों आज भी हम एक वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें हम बात करने वाले हैं दोस्तों इंग्लिश सेक्शन से, यानी कि इंग्लिश सेक्शन से दोस्तों पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चन के बारे में हम बात करने वाले हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे दोस्तों सिनोनिम और antonyms, यानी कि दोनों को दोस्तों एक साथ हम लेकर चलेंगे, जिसमें हम एक वर्ड को लेंगे दोस्तों, उसके हम सिनोनिम और उसके antonyms दोनों के बारे में बात करेंगे, जिससे कि दोस्तों आप इजीली दोनों को एक साथ प्रिपेयर कर पाएंगे और आपको अलग से दोस्तों अलग अलग वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सिनोनिम और antonyms के लिए। तो इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे लगभग हंड्रेड ऐसे सिनोनिम और antonym के बारे में दोस्तों जो कि आपको देखने को मिल सकते हैं आपके एग्जाम के दौरान। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके बारे में, लेकिन हमारे वो दोस्त जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, चैनल पर नए आए हैं दोस्तों, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास बने बेल आइकन के बटन को भी हिट कर दीजिए, सो आपसे दोस्तों हमारी ऐसी ही आने वाली वीडियोस मिस ना हो और आप बने रहें दोस्तों हमारे चैनल Hospital Naukri के साथ ऐसी ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए। तो दोस्तों देर ना करते हुए शुरू करते हैं हमारे वीडियो को और बात करते हैं दोस्तों कौन से हैं वो टॉप या फिर ऐसे रिपीटेड सिनोनिम और antonym दोस्तों जो कि आपको देखने को मिल सकते हैं आपके नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे वर्ड की, उसके मीनिंग की दोस्तों, फिर हम उसके बारे में बात करेंगे कि उसका सिनोनिम क्या है और उसका antonyms आपको क्या देखने को मिल सकते हैं। तो लिस्ट में दोस्तों हमारा पहला वर्ड है डिफ्रे। अब डिफ्रे क्या होता है दोस्तों? तो डिफ्रे का मतलब होता है दोस्तों डिफ्रे का मतलब होता है दोस्तों किसी चीज़ को ख़त्म करना, डिस्चार्ज करना या फिर दोस्तों मनी को या किसी चीज़ को स्पेंड करना। अब इसके सिनोनिम दोस्तों अगर हम देखें तो इसका सिनोनिम दोस्तों आप देख पा रहे हैं, इसका सिनोनिम होगा स्पेंड या पे। वहीं दोस्तों अगर हम इसके antonym की बात करें, इसके ऑपोजिट वर्ड की बात करें तो वो होगा दोस्तों डिस्क्लेम या फिर रेपुडिएट। अब रेपुडिएट क्या होता है दोस्तों? रेपुडिएट वैसे तो आप समझ गए होंगे इसका ऑपोजिट मीनिंग क्या होता है, लेकिन फिर भी दोस्तों हमें antonym के बारे में भी पता होना चाहिए, तभी दोस्तों हम उस चीज़ को आंसर कर पाएंगे। तो रेपुडिएट होता है दोस्तों किसी चीज़ को रिजेक्ट कर देना या उसकी वैलिडिटी को मना कर देना या किसी चीज़ के लिए सिंपली आप मना कर देना, ठीक है। तो डेफरे क्या होता है? पे करना, स्पेंड करना। और रेप्यूडिएट क्या हो जाएगा? उस चीज़ को इग्नोर कर देना या रिफ्यूज़ कर देना कि मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, या आप पे ने पे करने से मना कर देते हैं तो वो हो जाएगा आपका डिस्क्लेम या फिर रेपुडिएट।
आगे बात करते हैं दोस्तों, अगले वर्ड की ओर बढ़ते हैं। अगला वर्ड हमारा डेलिब्रेट। अब डेलिब्रेट क्या होता है दोस्तों? डेलिब्रेट होता है जानबूझ कर करना। जब आप अपनी मर्जी से कुछ करते हैं, जानकर कुछ करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं डेलिब्रेट। सिनोनिम दोस्तों इसका हो सकता है कॉशियस, ठीक है, आपको उस चीज़ के बारे में पता था, आप कॉशियस थे उस चीज़ को लेकर, स्टिल आपने उस चीज़ को किया, या फिर इंटेंशनल के तौर पर भी दोस्तों आप इसका सिनोनिम देख सकते हैं। antonym की बात करें दोस्तों, antonym में आपका इसका देखने को मिल जाएगा रैश या फिर सडन, ठीक है। डेलिब्रेट क्या था? जानबूझकर, सडन हो गया अचानक से, तो ये जो है इसका जनरल आपको antonym देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा रैश भी दोस्तों इसका antonym हो सकता है। तो इस तरह से दोस्तों सिनोनिम और antonym आपने समझा डेलिब्रेट का। अगले वर्ड की बात करते हैं दोस्तों, अगला वर्ड है डिमोलिश। डिमोलिश क्या होता है? किसी चीज़ को पूरी तरह से बर्बाद कर देना। अब सिनोनिम क्या है दोस्तों? तो सिनोनिम है रुइन और डेविस्टेट, ठीक है। रुइन का मतलब भी बर्बाद करना होता है और डेविस्टेट का मतलब भी दोस्तों किसी चीज़ को बुरी तरह से ख़राब करना या उसको नुकसान पहुंचा देना। इसका antonym क्या होगा, उल्टा क्या होगा दोस्तों इसका? तो वो होगा रिपेयर और कंस्ट्रक्ट। ये दोनों ही वर्ड दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं, तो इसके बारे में ज़्यादा बात हम नहीं करते हैं। नेक्स्ट वर्ड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला वर्ड हमारा डिप्राइव। डिप्राइव क्या होता है दोस्तों? डिप्राइव होता है दोस्तों किसी चीज़ को दूर ले जाना या किसी चीज़ से कुछ छीन लेना, ठीक है, या फिर दोस्तों कुछ ले लेना किसी से, या फिर उसे वंचित कर देना। एक सिंपल वर्ड हम बोलें किसी चीज़ से वंचित कर देना, तो वो होता है डिप्राइव। अब डिप्राइव का सिनोनिम क्या होगा दोस्तों? तो वो होगा डेस्पॉइल और डाइवेस्ट। ये आपके दो सिनोनिम आपको देखने को मिल सकते हैं डिप्राइव के तौर पर। इसको दोस्तों आप नोट डाउन भी कर सकते हैं क्योंकि एक इंपॉर्टेंट ये वर्ड है डेस्पॉइल और डाइवेस्ट, आपको ये देखने को मिल सकते हैं। अब इसका antonym क्या होगा, इसका ऑपोजिट क्या होगा? तो दोस्तों वो होगा रिस्टोर और रिन्यू, यानी कि जहाँ से आपने लिया आपने वहीं पर उसको रख दिया, रिस्टोर। और रिन्यू क्या होगा दोस्तों? आपने उसको फिर से शुरू कर दिया, तो वो हो जाएगा उसका antonym. अगले वर्ड की ओर बात करते हैं दोस्तों। अगला वर्ड है डिराइड। डिराइड क्या होता है दोस्तों? डिराइड आपका होता है किसी को बहुत बुरी तरीके से उसका मजाक उड़ाना या फिर उसको उसकी बुराई करना या फिर उसको ऐसा फील कराना कि वो गिल्टी फील करे या थोड़ा लो फील करे, उसके कॉन्फिडेंस को लो करना, तो वो हो जाएगा डिराइड। सिंपल वर्ड में बोलें तो किसी का मजाक उड़ाना दोस्तों, उसको हम बोलते हैं डिराइड करना। तो इसका सिनोनिम हो जाएगा दोस्तों मॉक। मॉक का मतलब भी वही होता है। और टॉन्ट, टॉन्ट का मतलब होता है ताना देना किसी को किसी बात के लिए या उसको चिढ़ाना किसी बात को कहकर, तो वो हो जाएगा सिनोनिम। antonym दोस्तों क्या देखने को मिल जाएंगे? तो इसका antonym हो जाएगा इंस्पायर और एनकरेज, यानी एक तरफ आप किसी का मजाक उड़ा रहे हो, उसका उल्टा हो जाएगा आप उसे इंस्पायर कर रहे हो किसी चीज़ के लिए, उसे एनकरेज कर रहे हैं।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले वर्ड की बात करते हैं। अगला वर्ड हमारा डिसडेन। अब डिसडेन क्या होता है दोस्तों? डिसडेन होता है दोस्तों किसी चीज़ को मना कर देना, किसी चीज़ के लिए लाइक परमिशन ना देना या अलाउ ना करना, तो वो होता है डिसडेन, ठीक है। इसका सिनोनिम क्या होगा दोस्तों? सिनोनिम हो जाएगा इसका डिटेस्ट और डिस्पाइज, ये दोनों ही दोस्तों सिनोनिम है, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं डिसडेन के लिए, डिटेस्ट और डिस्पाइज। antonym क्या होगा दोस्तों? antonyms हो जाएगा यहाँ पर अप्रूव और प्रेज, ठीक है। किसी चीज़ को मना कर देना वो हो गया डिसडेन, और किसी चीज़ को अप्रूव कर देना वो हो गया antonym. प्रेज का यूज़ भी यहाँ पर आप कर सकते हैं antonym के तौर पर। अगले वर्ड की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। अगला वर्ड हमारा डिसुएड। डिसुएड क्या होता है दोस्तों? बहुत ही सिंपल, अगर आपने एक वर्ड सुन रखा है परसुएड, तो परसुएड का ऑपोजिट हो गया दोस्तों डिसुएड। परसुएड होता है किसी चीज़ को फॉलो करना, किसी चीज़ को करना। अक्सर आप इंटरव्यूज में भी दोस्तों कहते हुए सुना होगा आपने कि I am pursuing this this degree, तो मैं ये डिग्री कर रहा हूँ, परस्यू। तो परस्यू क्या होता है? किसी चीज़ को करना, किसी एजुकेशन को करना या किसी प्रोग्राम को करना, वो होता है आपका परस्यू। उसका ऑपोजिट हो जाएगा डिस्प्यूट, यानी कि आप उस चीज़ को नहीं कर रहे हैं, आपने करना बंद कर दिया है। सिनोनिम क्या होगा दोस्तों? सिनोनिम हो जाएगा रेमोन्स्ट्रेट या फिर काउंसिल। वहीं antonym दोस्तों हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, परसुएट और इंसाइट। इंसाइट भी दोस्तों इसका antonym होता है, जिसका यूज आप कर सकते हैं किसी चीज़ को जब आपने करना बंद कर दिया है तो वहां पर आप इंसाइट बोल सकते हैं डिसुएट की जगह। अगला वर्ड है दोस्तों हमारा डिनाउंस। अक्यूज करना या फिर किसी चीज़ को पब्लिकली इन्फॉर्म कर देना, या फिर आप कह सकते हैं कि किसी चीज़ को आपने पब्लिकली ये चीज़ बता दी कि ये चीज़ जो है वो गलत है या ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, या आप किसी को रोकते हैं कि वो इंसान गलत है, तो पब्लिकली दोस्तों जब आप एक अनाउंसमेंट कर देते हैं या कुछ आप क्लेम करते हैं कि नहीं ऐसा ही होता है या ऐसा ही है, तो दोस्तों वो हो जाता है आपका डिनाउंस। इसका दोस्तों सिनोनिम क्या होगा? सिनोनिम आपका हो जाएगा ब्लेम करना या फिर बॉयकॉट करना। बॉयकॉट इसलिए दोस्तों क्योंकि क्योंकि आपने उसका जो है एक तरीके से क्लेम कर दिया कि ये चीज़ गलत है, तो वहाँ पर आप उसकी जगह बॉयकॉट का यूज़ भी कर सकते हैं। वहीं इसका antonym की बात करें, ऑपोजिट वर्ड की बात करें, तो हो जाएगा डिफेंड करना। एक तरफ आप क्लेम कर रहे हैं कि वो चीज़ गलत है, उसका ऑपोजिट हो जाएगा उस चीज़ को डिफेंड करना। अब आप कह रहे हैं कि वो चीज़ सही है, तो antonym हो जाएगा दोस्तों इसका डिफेंड। अगले वर्ड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगले वर्ड है हमारा डेंस। डेंस क्या होता है दोस्तों? डेंस होता है बहुत ही घना, घिरा हुआ या चारों तरफ से बंद, ठीक है। जंगल के लिए दोस्तों डेंस का यूज़ किया जाता है, ऐसी घनी जगह के लिए डेंस का यूज़ किया जाता है। तो सिनोनिम दोस्तों आप इसका क्या कह सकते हैं? सिनोनिम आप बोल सकते हैं इसका ओपेक या फिर पाइल्ड, ठीक है। ये दोनों आप सिनोनिम के तौर पर इसे देख सकते हैं। antonym की बात करें दोस्तों तो स्पार्स या फिर ब्रेनी, ठीक है। स्पार्स या ब्रेनी क्या हो जाएगा दोस्तों? स्पार्स हो जाएगा दोस्तों ऐसी जगह जो कि थोड़ी खुली हुई है, वहाँ पर इजीली आप चीज़ों को देख सकते हैं, इतनी ज़्यादा घनी वो नहीं है, तो वो जाएगा दोस्तों आपका स्पार्स। वहीं डेंस के बारे में दोस्तों हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। डेंस हो जाता है आपका कोई बहुत ज़्यादा घनी जगह, यहाँ पर डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो, ऐसे भी दोस्तों आप उस चीज़ को देख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वर्ड है हमारा derogatory. Now it's an interesting word, derogatory. Derogatory का क्या मतलब होता है दोस्तों? डेरोगेटरी का दोस्तों मतलब होता है कि डेरोगेट करना। Now derogate something is like जब आप किसी की पावर या वैल्यू को दोस्तों कम कर देते हैं, स्पेशली गवर्निंग बॉडीज़ के लिए दोस्तों ये वर्ड यूज़ किया जाता है, किसी की पावर या वैल्यू को कम कर देना, तो वो हो जाता है दोस्तों आपका डेरोगेट। उसी से निकला है दोस्तों डेरोगेटरी, यानी कि ऐसा करने वाली कोई चीज़। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सिनोनिम हो जाएगा सरकास्टिक या फिर क्रिटिकल। तो सरकास्टिक हो गया दोस्तों, वहाँ पर एक हंसी मजाक के तौर पर एक एक you know ऐसा मजाक जो कि आप किसी को कहते कुछ हैं लेकिन उसका मीनिंग कुछ और होता है। क्रिटिकल क्या हो गया? किसी की बुराई करना या फिर किसी की उसमें कमी निकालना या उसको जज करना, वो हो जाएगा आपका क्रिटिकल। antonym क्या हो जाएगा दोस्तों? antonym हो जाएगा लॉडेटरी या फिर अप्रिशिएटिव। लॉडेटरी क्या हो गया? आप खुल के बात कर रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं किसी की या उनके पक्ष में कोई बात कर रहे हैं, वो हो जाएगा आपका लॉडेटरी। अप्रिशिएटिव ऑब्वियसली आप उनकी तारीफ कर रहे हैं, तो वो हो जाएगा आपका antonym. नेक्स्ट वर्ड की दोस्तों बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा डिस्पेयर। डिस्पेयर क्या होता है दोस्तों? डिस्पेयर होता है जब आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं या आप कह सकते हैं कि परेशानी में आप चल रहे हैं मेंटली या साइकोलॉजिकली दोस्तों कई तरीके की परेशानियां हैं, तो वो हो जाता है आपका डिस्पेयर। या किसी चीज़ से आप बहुत ज़्यादा दूर हैं, दूरी वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, तो इस तरीके के जो वर्ड होते हैं दोस्तों, इस तो दोस्तों ये जो वर्ड होता है इसका मीन्स होता है डिस्पेयर हो जाना या होपलेस हो जाना। एक वन वर्ड में हम कह सकते हैं होपलेस हो जाना या गिव अप कर देना या एक्सपेक्टेशन ना होना या एक्सपेक्टेशन ख़त्म हो जाना, हो जाता है आपका डिस्पेयर। इसका दोस्तों सिनोनिम क्या होगा? सिनोनिम होगा दोस्तों इसका डिप्रेशन, माइजरी। ठीक है, दोनों आपको ये सिनोनिम के तौर पर देखने को मिल सकते हैं, डिप्रेशन और माइजरी। antonym की बात करें तो दोस्तों हो जाएगा आपका कंटेंटमेंट एंड होप। कंटेंटमेंट का मतलब होता है जो भी सिचुएशन है या जो भी परिस्थिति अभी है उससे आप खुश हो, ठीक है, आपके लिए चीज़ें ऑल वेल हैं, आप ज़्यादा सोच विचार नहीं कर रहे हो, everything is going well, everything is going good, so आप उस सिचुएशन में कंफर्टेबल हैं, ठीक है, आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम या कंप्लेंट नहीं है। और होप दोस्तों ऑब्वियसली आप होप करते हैं कि कुछ अच्छा हो, आपके पास you know desires होते हैं कुछ चीज़ों को अचीव करने के, कुछ करने के, या आप इंतजार कर रहे होते हैं, तो that will be hope. So despair के मतलब दोस्तों हमने समझे सिनोनिम और antonyms को। अगले वर्ड की बात करते हैं दोस्तों। अगला वर्ड हमारा डिस्ट्रक्टिव। ठीक है, बहुत ही कॉमन वर्ड है। Destructive means someone who you know जो बहुत ज़्यादा तबाही मचा सकता है या बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, that person is called destructive. ठीक है, इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों? सिनोनिम हो जाएगा कैटेस्ट्रॉफिक। ठीक है, कैटेस्ट्रॉफिक आप सिनोनिम के तौर पे यूज़ कर सकते हैं ऐसे इंसान के लिए, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, चाहे तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं पर्नीसियस। ठीक है, पर्नीसियस भी दोस्तों एक अच्छा वर्ड है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोस्तों सिनोनिम के तौर पर आप यूज़ कर सकते हैं डिस्ट्रक्टिव के लिए, डिस्ट्रक्टिव के लिए। वहीं बात करें दोस्तों antonym की, तो antonym हो जाएगा दोस्तों क्रिएटिव और कंस्ट्रक्टिव। ठीक है, डिस्ट्रक्टिव का उल्टा ऑब्वियसली ऑपोजिट हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव, लेकिन उसकी जगह आप यूज़ कर सकते हैं क्रिएटिव का भी। क्रिएटिव क्या दोस्तों? कुछ बनाना लेकिन नए तरीके से बनाना, कुछ अलग तरीके से बनाना, उसमें कुछ नया ऐड करना, that will be creative. या आप बोलें कंस्ट्रक्ट करना लेकिन अलग तरीके से कंस्ट्रक्ट करना, that will be creative. तो इस तरीके से दोस्तों सिनोनिम antonym दोनों आपने समझे डिस्ट्रक्टिव के। अगले वर्ड की बात करें दोस्तों, अगला वर्ड हमारा डोसाइल। अगला दोस्तों हमारा वर्ड है डोसाइल। डोसाइल क्या होता है? तो डोसाइल का मतलब होता है दोस्तों, डोसाइल का मतलब होता है दोस्तों जब आप रेडी होते हो किसी एक्शन को लेने के लिए या इंस्ट्रक्शन को लेने के लिए, तो उसका मतलब होता है दोस्तों डोसाइल। अब इसके सिनोनिम की बात करें दोस्तों, सिनोनिम का मतलब हो गया इसका प्लाएबल या फिर प्लाइंट। ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। डोसाइल का दोस्तों जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा प्लाएबल, ठीक है, या फिर प्लाइंट। वहीं अगर हम इसके antonym की बात करें तो antonym दोस्तों इसको, इसका हो जाएगा हेड स्ट्रॉन्ग और ऑब्स्टिनेट। ठीक है, हेड स्ट्रॉन्ग क्या हो जाएगा कि आपने जो है अपना सर आगे कर दिया कि सर मैं नहीं करने वाला हूँ, ना मुझे करना है, तो मुझे आप मत बताओ, तो that will be headstrong. यानी कि आपने साफ साफ बोल दिया कि मैं नहीं करने वाला हूँ या मैं नहीं करूँगा, यानी कि you are not ready to take the orders, आप ऑर्डर नहीं लेना चाहते हैं या आप इंस्ट्रक्शन लेना आपको पसंद नहीं है, तो वो जाएगा आपका हेड स्ट्रॉन्ग या फिर ऑब्स्टिनेट। तो ये हो जाएंगे दोस्तों antonym फॉर डोसाइल। अगले वर्ड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला वर्ड हमारा ड्वार्फ। ड्वार्फ होता है दोस्तों एक व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा छोटा है, यानी मूवीज़ में दोस्तों आप सभी ने देख रखा है ड्वार्फ हमें देखने को मिलते हैं, जो एक वर्ड वर्ड एक वर्ड में बोलें तो दोस्तों जिनको कहा जाता है बौने जो लोग होते हैं दोस्तों उनको हम बोलते हैं ड्वार्फ, जिनके हाथ पैर छोटे होते हैं, उनके लिम्स जो हैं वो छोटे होते हैं साइज़ में, तो उन्हें बोलते हैं ड्वार्फ। अब इसका दोस्तों अगर हम सिनोनिम की बात करें तो सिनोनिम के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं डिमिन्यूटिव और पेटाइट। पेटाइट का मतलब भी छोटा ही होता है दोस्तों, छोटे लोगों के लिए या वो लोग जो बहुत ज़्यादा हाइट में लंबे नहीं होते हैं, they are called petite. Antonym के तौर पे दोस्तों क्या बोल सकते हैं आप? antonym के तौर पे आप बोल सकते हैं ह्यूज और जाइंट। सिंपल से दो वर्ड है, इनका यूज़ आप कर सकते हैं ड्वार्फ के लिए।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले वर्ड की बात करते हैं। आगे हमारा जो अगला वर्ड है वो है ईगर। ईगर यानी कि दोस्तों बहुत ज़्यादा उत्सुक, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को करने में इंटरेस्ट रखने वाला या जिसका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा हो किसी चीज़ को करने में, that is eager. Synonym हो जाएंगे दोस्तों कीन या फिर एक्विजिटिव, ये दोनों वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं ईगर के लिए। एंड antonym की दोस्तों बात करें तो antonym हो जाएगा आपका इंडिफरेंट या फिर अपैथेटिक, ठीक है, दोनों ही antonym दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं, इंडिफरेंट एंड अपैथेटिक। अगला वर्ड है दोस्तों हमारा एक्लिप्स। एक्लिप्स क्या होता है दोस्तों? एक्लिप्स आपका ग्रहण के लिए यूज़ किया जाता है। सो एक्लिप्स होता है दोस्तों जब किसी चीज़ जो है वो कम होना शुरू हो जाती है, घटना शुरू हो जाती है, या उसका जो विजन है या जो उसकी साइट है दोस्तों वो कम होने लगती है, that is eclipse. इसका सिनोनिम दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं डिमिन्यूशन या फिर डिमिंग। डिमिंग क्या होता है? हल्के हल्का हल्का होते होते ख़त्म हो जाना, that is dimming, ठीक है, डिम हो रहा है वो, जैसे सन सूरज होता है तो शाम को दोस्तों जो सूरज होता है धीरे धीरे हल्का हल्का, फिर शाम को वो छः सात बजे के बाद गायब हो जाता है, that is dimming. तो इसका जो antonym हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा शाइन, यानी कि चमकना। एक तरफ वो खत्म हो रहा है, दूसरी तरफ दोस्तों वो उग रहा है, that will be shine. तो ये हो जाएगा दोस्तों antonym एक्लिप्स का। अगले वर्ड की बात करते हैं दोस्तों, अगला वर्ड हमारा एक्सेंट्रिक। एक्सेंट्रिक क्या होता है दोस्तों? एक्सेंट्रिक होता है एक ऐसा व्यक्ति जो कि नॉर्मल नहीं है। अब नॉर्मल से दोस्तों हमारा मतलब ये नहीं कि वो पागल है, नॉर्मल से हमारा मतलब उसके जो एक्शन होते हैं, जो बिहेवियर होते हैं बहुत ज़्यादा अलग होते हैं एक दूसरे से, या वो थोड़ा इतना मिलता जुलता नहीं है व्यक्ति, या बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है, या बहुत ही you know आप बोल सकते हैं डिफरेंट जो भी लोग होते हैं, थोड़े अजीब से जो लोग होते हैं जिनका नेचर अजीब होता है, उनको हम बोलते हैं एक्सेंट्रिक। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों? सिनोनिम इसका हो जाएगा स्ट्रेंज या फिर एबनॉर्मल। एबनॉर्मल भी ऐसे लोगों को बोला जाता है। एबनॉर्मल क्या हो गया? नॉर्मल का ऑपोजिट हो जाएगा एबनॉर्मल। तो इसका दोस्तों अगर हम antonym की बात करें तो हो जाएगा नेचुरल और कन्वेंशनल। नेचुरल यानी कि जैसे सब करते हैं वैसे ही वो, और कन्वेंशनल का मतलब भी दोस्तों वही हो जाएगा, जो कि पुराना जो तरीके हैं या जो बड़े बूढ़ों ने हमें बताए हैं या पहले से चलते आ रहे हैं, उन तरीकों को हम बोलते हैं कन्वेंशनल। सो एक्सेंट्रिक का दोस्तों जो antonym है वो जाएगा नेचुरल और कन्वेंशनल। अगले वर्ड की दोस्तों बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है एक्सटेसी। एक्सटेसी क्या होता है दोस्तों? एक्सटेसी होता है बहुत ज़्यादा खुशी, बहुत ज़्यादा जब आप खुश होते हैं किसी सिचुएशन से या किसी बात से तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों एक्सटेसी। एक्सटेसी के लिए दोस्तों आप सिनोनिम यूज़ कर सकते हैं डिलाइज या फिर डिलाइट, या फिर आप इसको बोल सकते हो दोस्तों एक्सल्टेशन, ठीक है। एक्सल्टेशन में दोस्तों ई एक्स you है ये, ठीक है। एक्सल्टेशन भी दोस्तों आप यहाँ पर एक्सटेसी या फिर खुशी को शो करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। बात करें antonym की दोस्तों, antonym में आप यूज़ कर सकते हैं डिस्पेयर या फिर कैलेमिटी, ठीक है। डिस्पेयर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं ऊपर, डिस्पेयर को आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों एक्सटेसी की जगह पर, आप यूज़ कर सकते हैं कैलेमिटी। इन सभी का मतलब दोस्तों सेम होगा डिस्पेयर और कैलेमिटी का, तो यहाँ पर आप इनको यूज़ कर सकते हैं।
आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले वर्ड के बारे में बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है एफिस। एफिस होता है दोस्तों किसी चीज़ को मिटा देना या वहाँ से हटा देना। जनरली uh, दोस्तों जो लिखा होता है कहीं पर बोर्ड पर, ब्लैक बोर्ड पर, या जनरली जो चीज़ें मिटाई जा सकती हैं लिखी हुई, वहाँ पर उनको हटाने के लिए, मिटाने के लिए दोस्तों वहाँ पर एफिस का यूज़ किया जाता है। उसके अलावा दोस्तों और भी जगह इसका यूज़ किया जाता है, जैसे मेडिसिन में भी दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है। आ, जो सर्विक्स होता है दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान, तो वहाँ पर वो थिन होता है और स्ट्रेच होता है दोस्तों, तो पेनेट्रेशन, जो लेबर पेन में पेनेट्रेशन होता है वहाँ पर एफिस का यूज़ किया जाता है वर्ड का। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं, some females efface seventy five percent by the thirty ninth week of pregnancy. ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर भी इसका यूज़ किया जाता है एफिस वर्ड का। तो इसका एक और मीनिंग होता है, वो होता है दोस्तों रेंडर इनएलिजिबल या फिर इनडिसर्निबल। तो इसका क्या मीन्स हुआ दोस्तों, तो वहाँ पर किसी चीज़ को इनएलिजिबल बता देना या उसको घोषित कर देना, वो होता है दोस्तों आपका एफिस। अब इसके सिनोनिम की ओर बढ़ते हैं। सिनोनिम दोस्तों हो जाएगा इसका डिस्ट्रॉय या फिर ऑलिबरेट। ठीक है, डिस्ट्रॉय वही ख़त्म करना होता है, ऑलिबरेट का मतलब भी दोस्तों ऑलमोस्ट सिमिलर ही होता है। तो ये दो वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। antonym की दोस्तों अगर हम बात करें तो वो जाएगा रिटेन और मेंटेन। रिटेन मतलब उस चीज़ को दोबारा से गेन कर लेना, उसको बनाए रखना, और मेंटेन का मतलब भी सेम होता है, उस चीज़ को बनाए रखना। सो एफिस के लिए दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं retain and maintain as antonyms. अगले वर्ड की दोस्तों बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है एलोक्वेंस। अब ये इंटरेस्टिंग वर्ड है, आप लोगों ने सुना भी होगा दोस्तों अपने बुक्स में ट्वेल्थ के दौरान या उससे पहले। एलोक्वेंस जो वर्ड है दोस्तों पोइट्री में आपको देखने को मिल जाता है, या बुक्स में जब आप बुक्स पढ़ते हैं इंग्लिश की तो वहाँ पर आपको ये वर्ड देखने को मिल जाता है एलोक्वेंस। एलोक्वेंस क्या होता है दोस्तों, ये एक क्वालिटी होती है, आर्टिस्ट्री होती है किसी की, कि आप किस तरीके से किसी चीज़ को लिखते हैं या उस चीज़ को बोलते हैं। तो उसमें दोस्तों एक क्वालिटी को बोला जाता है एलोक्वेंस, कि आप किस तरह से किसी चीज़ को लिखते हैं बोलते टाइम या लिखते समय। तो इसके अगर हम सर तो इसके दोस्तों अगर हम सिनोनिम की बात करें तो वो होता है दोस्तों आपका सिनोनिम में आपको देखने को मिल जाता है एक्सप्रेशन, आप किस तरह से उस चीज़ को एक्सप्रेस करते हैं। और इसके अलावा दोस्तों आप फ्लुएंसी के तौर पर भी इसको देख सकते हैं सिनोनिम में। फ्लुएंसी क्या होता है, कितना फ्लो में और कितना करेक्टली आप उस चीज़ को करते हैं। antonym में दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा हॉल्टिंग, ठीक है, रुक रुक कर अटक अटक कर आप उस चीज़ को कर रहे हैं। और स्टैमरिंग भी दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं, बोलते बोलते लड़खड़ा जाना, गलत वर्ड निकल जाना, that is also a word stammering, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं एलोक्वेंस के antonym के तौर पर।
नेक्स्ट वर्ड की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। हमारा अगला वर्ड है एनकम्बरेंस। ठीक है, एनकम्बरेंस क्या होता है दोस्तों? एनकम्बरेंस होता है किसी तरीके की रुकावट, किसी तरीके की you know बीच में किसी तरीके की प्रॉब्लम आ जाना जिसके चलते आप जो है उस काम को उस तरह से नहीं कर पाते हैं, सो that is encumbrance. इसके अलावा दोस्तों आप इसको लाइबिलिटी के तौर पर देख सकते हैं, एक लाइबिलिटी आपके ऊपर आ जाती है, एक बर्डन आपके ऊपर आ जाता है जो कि आपको लेकर चलना पड़ता है, तो वहाँ पर दोस्तों हम इसको यूज़ करते हैं एनकम्बरेंस को। अब इसके सिनोनिम की बात करें तो वो ज़्यादा दोस्तों हाइंड्रेंस और ऑब्स्टेकल। ऑब्स्टेकल रुकावट होता है, हाइंड्रेंस का तो हाइंड्रेंस का यूज़ भी दोस्तों इसी तरह से यूज़ किया जाता है। अब बात करें antonym की दोस्तों, तो antonym हो जाएगा इंसेंटिव और स्टिमुलेंट। इंसेंटिव दोस्तों किसी काम के लिए दोस्तों आपको अलग से कुछ रिवॉर्ड मिलना, वो हो जाता है इंसेंटिव। स्टिमुलेंट क्या होता है दोस्तों? कोई ऐसी बात या कोई ऐसी चीज़ जो आपको उस काम को करने के लिए एग्री करती है। यानी फॉर एग्जांपल जैसे आपको पता हो कि अगर आपको जो है तीन बजे छुट्टी मिल जाएगी तो दोस्तों आप उस काम को करते हैं, या आप सोचते हैं कि तीन बजे छुट्टी मिल जाएगी तो आप और जल्दी उस काम को निपटाते हैं, तो that is stimulant. वो चीज़ आपको स्टिमुलेट कर रही है कि काम को मैं जल्दी से निपटा लूँ तो मैं तीन बजे यहाँ से निकल जाऊँ, सो that is stimulant. अगले वर्ड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, अगले वर्ड की बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है एंडेवर। एंडेवर क्या होता है दोस्तों? एंडेवर होता है किसी काम को करना या इंस्पायर होना उस काम को करने के लिए। आ, इसके सिनोनिम के तौर पर आप देख सकते हैं अंडरटेक, यानी कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर लेना या अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में लेना। एस्पायर, एस्पायर यानी कि उस काम को करने के लिए बहुत ज़्यादा इच्छुक होना, या आप सच में उस काम को करना चाहते हैं, आपका ड्रीम रहा है या आप उस प्रोजेक्ट को लेना चाहते हैं, तो that is Aspire. ठीक है, सो ये हो गया इसके सिनोनिम। antonym की बात करें दोस्तों, सीज या फिर क्विट। सीज यानी कि आप उस चीज़ को नहीं करना चाहते हैं, आपने छोड़ दिया उस चीज़ को। क्विट का आप सेंस भी इसी सेंस में देख सकते हैं, क्विट भी आप इस चीज़ को छोड़ देते हैं, क्विट। सो एंडेवर के लिए दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं सीज और क्विट एज antonyms. अगला दोस्तों हमारा वर्ड है इनॉर्मस। इनॉर्मस क्या होता है दोस्तों? बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखने वाला या जिसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू हो, that is enormous. अब इसके लिए सिनोनिम क्या यूज़ कर सकते हैं आप? सिनोनिम यूज़ कर सकते हैं आप कोलोसल या फिर मैमथ। मैमथ आप सभी ने सुन रखा होगा, लाइक पहले एक एलिफेंट हुआ करते थे, उनको हम बोलते थे मैमथ। ठीक है, जिनके बड़े बड़े दो दांत होते हैं। आइस एज मूवी आप सभी ने देखी होगी, आइस एज में जो एक हाथी होते हैं बड़े बड़े दोस्तों, उनको मैमथ बोला जाता है। मैमथ का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ह्यूज या बहुत ज़्यादा बड़ा। इसकी जगह दोस्तों antonym के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं डिमिन्यूटिव या फिर नेग्लिजिबल। डिमिन्यूटिव यानी कि बहुत ना के बराबर, और नेग्लिजिबल का मतलब भी दोस्तों वही होता है कि जितना ज़रूरी है उतना नहीं है, उससे कम है या बहुत कम है, that is negligible.
आगे बात करते हैं दोस्तों अगले वर्ड की ओर चलते हैं। अगला हमारा वर्ड है एपिटोम। एपिटोम क्या होता है दोस्तों? एपिटोम का मतलब होता है, तो एपिटोम का दोस्तों जो मतलब होता है वो होता है एक, तो एक ऐसा एग्जाम्पल दो कि जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा बड़ा हो या जिसका you know example दिया जाता हो छोटी छोटी बात पर, वो होता है एपिटोम। ठीक है, तो यहाँ पर सिनोनिम के तौर पर आप देख सकते हैं प्रिसाइज और एग्जाम्पल। वहीं अगर हम बात करें antonyms की दोस्तों, तो antonyms के तौर पर आप देख सकते हैं इंक्रीमेंट या फिर एक्सपेंशन। ठीक है, इंक्रीमेंट किसी चीज़ को बढ़ा देना और एक्सपेंशन होता है दोस्तों ऑब्वियसली बढ़ाने के सेंस में दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों अगले वर्ड की। अगला वर्ड है हमारा इक्विवोकल। ठीक है, इक्विवोकल क्या होता है? इक्विवोकल का मतलब होता है दोस्तों एक ऐसी चीज़ जिसके कई सारे मीनिंग हो सकते हैं या जो कि सर्टेन नहीं होता है, सेट नहीं होता है, उसके कई सारे मीनिंग हो सकते हैं, उसके अलग अलग मतलब हो सकते हैं, अर्थ हो सकते हैं, लेकिन एक निश्चित चीज़ नहीं होती है, तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों इक्विवोकल। अब इसका अगर हम सिनोनिम की बात करें तो वो होता है दोस्तों अनसर्टेन। ठीक है, अनसर्टेन का मतलब वही होता है अनिश्चित, और हेजी, हेजी का मतलब भी दोस्तों वही होता है, मतलब मिक्स है चीज़ें, क्लियर कुछ भी नहीं है, तो that is hazy. इसका दोस्तों अगर हम बात करें antonym की, तो antonym इसका हो जाएगा दोस्तों ऑब्वियस और ल्यूसिड। ऑब्वियस का मतलब आपको पता ही है, क्लियर होता है। ठीक है, ऑब्वियसली एक वर्ड हम यूज़ करते हैं ऑब्वियसली यानी कि बिल्कुल। ठीक है, तो ऑब्वियस जो है वो वहीं से बना है वर्ड। ऑब्वियस का मतलब भी होता है सर्टेन। ल्यूसिड का मतलब क्या होता है? ल्यूसिड का मतलब होता है इतना साफ कि आपको सब कुछ दिख रहा है। ल्यूसिड को दोस्तों आप इस तरह से समझ सकते हैं, एक ऐसा पानी जिसमें आप अपनी इमेज को बिल्कुल साफ साफ देख पा रहे हैं, तो उसको हम बोलते हैं ल्यूसिड। एक आपने सुन भी रखा होगा ल्यूसिड ड्रीमिंग के बारे में। ल्यूसिड ड्रीमिंग होता है दोस्तों, ल्यूसिड ड्रीमिंग क्या होता है? एक ऐसा सपना होता है जहां पर आपको लगता है कि आप हकीकत में वहीं पर हो, ठीक है, लेकिन आप सपना देख रहे होते हो, लेकिन आपको ये नहीं लगता है कि आप सपने में हो, आपको लगता है कि आप हकीकत में वहीं पर हो, तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों ल्यूसिड ड्रीमिंग। तो ल्यूसिड का मतलब क्या होता है? ल्यूसिड का मतलब होता है इतना क्लियर कि आपको सब कुछ क्लियर दिख रहा है, वहां पर आपको ज़रा सा भी नहीं लग रहा है कि आप कहीं और देख रहे हो, तो ल्यूसिड होता है क्लीन और क्लियर। आगे बात करते हैं दोस्तों अगले वर्ड की। अगला वर्ड हमारा इरेडिकेट। इरेडिकेट क्या होता है? किसी चीज़ को कैंसिल कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना, ख़त्म कर देना, that is eradicate. Synonym के तौर पर दोस्तों आप देख सकते हैं डिस्ट्रॉय को और एक्सटर्मिनेट। एक्सटर्मिनेट का दोस्तों यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। antonym की बात करें तो वो हो जाएगा दोस्तों सिक्योर और प्लांट। सिक्योर क्या हो जाएगा? सिक्योर यानी उसे बचाए रखना, और प्लांट का मतलब भी क्या हो जाएगा? उसे एक जगह पर रख देना या उसे एक जगह पर सिक्योर कर देना जिससे कि वो आगे भी काम में आता रहे। आगे बात करते हैं दोस्तों कुछ और वर्ड्स के बारे में। तो अगला जो हमारा वर्ड है दोस्तों वो है फैब्रिकेट। फैब्रिकेट क्या होता है दोस्तों? फैब्रिकेट का मतलब होता है किसी चीज़ को बनाना।
ठीक है। अब बनाने के लिए दोस्तों फैब्रिकेट का यूज़ किया, जैसे आप जानते हो कि फैब्रिक फैब्रिक क्या होता है, फैब्रिक होता है आपका कपड़ा। अब अगर कपड़े को ही दोस्तों आपको बनाना है तो वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा फैब्रिकेट। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों, सिनोनिम हो जाएगा इसका कंस्ट्रक्ट, प्रोड्यूस, और इसका antonym हो जाएगा दोस्तों डिस्ट्रॉय और डिसमेंटल। डिसमेंटल का मतलब भी वही होता है दोस्तों, डिस्ट्रॉय करने को ही डिसमेंटल आप बोल सकते हैं एक सिनोनिम के तौर पर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे कुछ और वर्ड की बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है दोस्तों पॉलिसी। पॉलिसी क्या होता है दोस्तों, ये पॉलिसी नहीं है, it is fallacy. Fallacy होता है दोस्तों कि आप एक ऐसा अपीयरेंस देते हैं सामने वाले को कि वो आपको देखकर धोखा खा जाता है। यानी कि जैसे कुछ बच्चे होते हैं जो लगता है कि बहुत ज़्यादा सीधे हैं, क्यूट हैं, बट अंदर से बहुत ज़्यादा नॉटी होते हैं, शैतान होते हैं। तो बट उनका अपीयरेंस ऐसा होता है, बाहर से आउटलुक उनका ऐसा होता है कि आपको लगेगा कि नहीं ये बहुत अच्छा बच्चा है, सीधा बच्चा है, शैतानी नहीं करता है, बट एक्चुअली उनके माइंड में काफ़ी कुछ चल रहा होता है। तो वो क्या करते हैं दोस्तों, वो आपको एक ऐसा अपीयरेंस देते हैं, यानी कि वो क्या करते हैं, पॉलिसी का यूज़ करते हैं, एक ऐसा आपको अपीयरेंस देते हैं, एक ऐसा you know idea देते हैं कि वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट हैं। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, सिनोनिम दोस्तों इसका हो जाएगा डिल्यूजन या फिर मिस्टेक। डिल्यूजन का मतलब भी वही होता है, डिल्यूजन यानी कि आप जो है एक भ्रम में रहते हैं उस चीज़ को लेके, और मिस्टेक का मतलब गलती आप जानते ही हैं। इसका antonym की बात करें तो वो जाएगा दोस्तों विरासिटी और ट्रुथ, ठीक है। ट्रुथ आप जानते हैं सच होता है, वेरासिटी का मतलब भी होता है दोस्तों फॉलिसी, यानी कि आप उस चीज़ को पिक कर लेते हैं, उनका जो दिखावा होता है उसको आप पकड़ लेते हैं, that is veracity. आगे बात करते हैं कुछ और वर्ड के बारे में दोस्तों। अगला हमारा वर्ड है फॉल्टर। फॉल्टर क्या होता है दोस्तों, फॉल्टर का मतलब होता है अनस्टेडीनेस। अनस्टेडीनेस का मतलब हुआ दोस्तों जब आप स्टेडी नहीं होते हैं, जब आप you know आपकी जो पोजीशन है वो फिक्स नहीं होती है, आप इधर से उधर वेवर करते रहते हैं, या you know life के लिए भी दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे लाइफ में जो है आप ऊपर नीचे होते रहते हैं, सर्कमस्टांसेस आपको इधर से उधर धकेलते रहते हैं, तो वो होता है दोस्तों आपका फॉल्टर। अब इसका सिनोनिम के तौर पे आप देख सकते हैं स्टम्बल, ठीक है, लुढ़क जाना या फिर गिर जाना, ठोकर लग जाना, that is stumble. Demur आप इसको बोल सकते हैं, डेमर भी एक वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं इसके सिनोनिम के तौर पर। antonym की बात करें तो हो जाएगा दोस्तों परसिस्ट, डटे रहना, बने रहना, एक जगह पे लगे रहना, वो हो जाता है परसिस्ट। एंड्योर क्या होता है, कितना लंबा आप उस चीज़ को कर सकते हैं, कितना लंबा आप बर्दाश्त कर सकते हैं, कितना लंबा झेल सकते हैं, कितना लंबा दोस्तों आप उस चीज़ को कंटिन्यू रख सकते हैं, वो होता है एंड्योर, ठीक है। कितनी भी मुश्किलें आ जाएं लेकिन आप उस चीज़ को छोड़ते नहीं हैं करना, तो वो हो जाता है एंड्योरेंस आपका, ठीक है। एंड्योर आप इसको बोल सकते हैं। फॉल्टर का antonym हो जाएगा एंड्योर और परसिस्ट। अगला दोस्तों हमारा वर्ड है फैनेटिकल। फैनेटिकल क्या होता है दोस्तों, वो होता है एक ऐसा व्यक्ति जो कि थोड़ा सा नैरो माइंडेड हो, या आप उसको बोल सकते हैं कि थोड़ा एक तरफ झुक जाता हो, ठीक है, या जो उसने सोच रखा है वही वो सोचता है, वो आपकी सुनने को तैयार नहीं है, जो उसे लगता है वही सही है, तो ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं फैनेटिकल, ठीक है। सिनोनिम क्या हो जाएंगे? सिनोनिम हो जाएंगे दोस्तों आपका बायस्ड या फिर नैरो माइंडेड, या एक ऐसा व्यक्ति दोस्तों जो अपनी सोच बदलने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है और जो भी उसका बिलीफ है या जो उसे ठीक लगता है वो उसी को सच मानता है, आपकी बातों का उस पर फर्क नहीं पड़ता है, that is fanatical. Antonym क्या हो जाएगा दोस्तों? antonym हो जाएगा इसका लिबरल और टॉलरेंट। लिबरल यानी कि जो लिबर्टी को वो देता है, लिबर्टी को इम्पोर्टेंस देता है। उसके अलावा टॉलरेंट क्या हो जाएगा? ऐसा व्यक्ति जो आपकी बातों को सुनता है, ध्यान से सुनता है, उसके बाद अगर आपको लगता भी है या उस व्यक्ति को लगता है कि आपने कुछ गलत बोला है, उसके बाद भी दोस्तों उस तरह से वो रिएक्ट नहीं करता है उस बात को सुनने के बाद, तो वो जाता है आपका टॉलरेंट। तो फैनेटिकल का दोस्तों जो antonym हो जाएगा वो जाएगा लिबरल और टॉलरेंट। आगे बात करते हैं दोस्तों कुछ और वर्ड की। अगला हमारा वर्ड दोस्तों फीबल। फीबल क्या होता है दोस्तों? फीबल होता है कमज़ोर, ठीक है। तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं सिनोनिम वीक और फ्रेल, ठीक है, दोनों सिनोनिम आप यूज़ कर सकते हैं। और antonym के लिए दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं स्ट्रॉन्ग और रोबस्ट, ठीक है। रोबस्ट भी स्ट्रॉन्ग को ही बोलते हैं। रोबस्ट एक ऐसे व्यक्ति को आप बोल सकते हैं जिसकी फिजिक बहुत अच्छी है, मसल्स हैं, you know अच्छी खासी बॉडी बना रखी है। फीबल्स रोबस्ट है दोस्तों हमारा मतलब ऐसे व्यक्ति से नहीं है जो मतलब मोटा हो बहुत ज़्यादा या you know पेट बाहर निकला हो। रोबस्ट इन the sense एक ऐसा व्यक्ति जो कि अच्छी खासी उसकी शेप हो बॉडी की, that is robust. आगे बात करते हैं कुछ और वर्ड की। अगला वर्ड है दोस्तों हमारा फिरोशियस। फिरोशियस क्या होता है? बहुत ज़्यादा you know गुस्से वाला, बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ करने वाला या बहुत ज़्यादा तबाही मचाने वाला व्यक्ति को बोलते हैं फिरोशियस। आ, इसके लिए दोस्तों आप सिनोनिम के तौर पे यूज़ कर सकते हैं क्रूअल, ठीक है, क्रूअल का यूज़ आप कर सकते हैं। उसके अलावा फियर्स का यूज़ कर सकते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं क्रूअल और फियर्स। antonym के तौर पे दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं जेंटल और सिंपैथेटिक। तो ये दोनों ही वर्ड दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं फेरोशियस के लिए, यानी कि जेंटल एंड सिंपैथेटिक, ठीक है। आगे दोस्तों अगला जो वर्ड हमारा वो है फ्यूड। फ्यूड क्या होता है दोस्तों? फ्यूड होता है एक तरीके से लड़ाई करना, दुश्मनी निकालना या दुश्मनी पैदा करना, that is feud. इसके लिए दोस्तों सिनोनिम आप यूज़ कर सकते हैं स्ट्राइफ और क्वारल, ठीक है। क्वारल झगड़ा करना होता है आपका, स्ट्राइफ का मीनिंग भी सेम ही होता है। antonym के लिए दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं हार्मनी और फ्रेटर्निटी, ठीक है, दोनों वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं, हार्मनी एंड फ्रेटर्निटी। अगले वर्ड की बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा वर्ड है फ्लक्चुएट। फ्लक्चुएट क्या होता है दोस्तों? फ्लक्चुएट होता है ऊपर नीचे होना, जलना बुझना या फिर लगातार कंसिस्टेंट ना होना, ठीक है, ऊपर नीचे होते रहना, घटते बढ़ते रहना, that is fluctuate. अब लाइट जो होती है वो फ्लक्चुएट होती है कई बार, जैसे इलेक्ट्रिसिटी आपका जो वायर है वो you know हिल रहा है या लाइट पे काम चल रहा है इलेक्ट्रिसिटी का, तो बल्ब क्या होता है, जलता है बुझता है, हल्का होता है फिर तेज़ हो जाता है, that is fluctuation.
आगे इसके सिनोनिम की बात करें दोस्तों तो डिफ्लेक्ट और वेसिलिएट। तो ये दोस्तों आप दो वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं, डिफ्लेक्ट और वेसिलिएट सिनोनिम के तौर पर। antonym की जगह दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं स्टेबलाइज और रिजॉल्व। तो स्टेबलाइज होता है कि चीज़ को स्टेबल कर देना, यानी कि वो एक ही मोड में रहता है, जितना चमक रहा है उतना ही चमकता है, ना कम होता है ना बढ़ता है। और दोस्तों रिजॉल्व का सेंस भी ऑलमोस्ट सेम ही रहता है यहाँ पर। अगला वर्ड है दोस्तों फॉरसेक। फॉरसेक आप सभी ने सुन रखा होगा, फॉर गॉड सेक आप सभी ने ये सुन रखा होगा सेंटेंस जो हम बोलते हैं इंग्लिश में, फॉर गॉड सेक। ऐसे ही दोस्तों एक वर्ड होता है फॉरसेक। अब फॉरसेक का जो एक्चुअल मीनिंग होता है दोस्तों वो होता है किसी चीज़ को छोड़ देना, ठीक है, त्याग कर देना किसी चीज़ का या उस चीज़ को बंद कर देना, वो होता है फॉरसेक। अब फॉरसेक का सिनोनिम की बात करें तो होता है डेजर्ट और रिनाउंस। रिनाउंस आप सभी ने वर्ड सुन रखा होगा, हमारे स्क्रिप्चर्स में जो हमारे you know धार्मिक किताबें हैं, जो हमारे वेद हैं या जो भी हमारे पुराण हैं, उन सब में दोस्तों ये वर्ड आपको देखने को मिल जाता है रिनाउंस। रिनाउंस होता है कि चीज़ को छोड़ देना, त्याग कर देना उसका। सो, इसका जो antonym हो जाएगा वो हो जाएगा होल्ड और मेंटेन, ठीक है, इस चीज़ को थाम कर रखना या किस चीज़ को बनाए रखना, that is maintain, ठीक है। अगला वर्ड है दोस्तों हमारा फ्रेजाइल। फ्रेजाइल क्या होता है? बहुत ज़्यादा कमज़ोर, ठीक है, कमज़ोर जो चीज़ होती है उसको हम बोलते हैं फ्रेजाइल। इसके लिए आप वीक बोल सकते हैं, इन्फॉर्म बोल सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। antonym की बात करें तो एंड्योरिंग और टफ, ठीक है, वो चीज़ जो चलती है लंबी और टिकाऊ है, that is enduring and tough. आगे बात आगे बात करते हैं दोस्तों, अगला हमारा जो वर्ड है वो है फ्रेंटिक। फ्रेंटिक क्या होता है दोस्तों? ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा गुस्से में रहता हो, तो उस व्यक्ति को दोस्तों हम बोलेंगे फ्रेंटिक। अब फ्रेंटिक के लिए दोस्तों आप बोल सकते हो वायोलेंट या फिर एजिटेटेड, ठीक है। antonym के लिए दोस्तों आप बोल सकते हैं सबड्यूड या फिर जेंटल। सबड्यूड का मतलब हो गया थोड़ा जिसकी पर्सनैलिटी दबी हुई है, जो या जो ज़्यादा शो नहीं करता है एक्सप्रेशन को, अपने गुस्से को, that is subdued. और जेंटल का मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ही जेंटल हो, you know soft spoken हो, अच्छे से बात करता हो, सबसे अच्छे को सबको अच्छे से ट्रीट करता हो, तो ऐसे व्यक्ति को हम जेंटल बोल सकते हैं। अगला जो हमारा वर्ड है दोस्तों वो है फ्रिवोलस। फ्रिवोलस क्या होता है दोस्तों? एक ऐसी चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा you know matter ना करती हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस उसकी ना हो, इतनी ज़रूरी वो ना हो, तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों फ्रिवोलस। तो इसका जो सिनोनिम दोस्तों आप देख सकते हैं वो जाएगा पैटी और वर्थलेस, ठीक है। पैटी बहुत ज़्यादा छोटी चीज़ को बोलते हैं, बहुत ज़्यादा जो छोटी होती है जिसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं होती उसको हम बोलते हैं पैटी, ठीक है। ये पैटी वो वाली नहीं जो आप लेकर खाते हैं, that is petty means small. और एक वर्ड आप ले सकते हैं वर्थलेस, ऐसी चीज़ जिसकी कोई वर्थ नहीं है, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, that is worthless. तो फ्रिवोलस को दोस्तों आप बोल सकते हैं पैटी एंड वर्थलेस। वहीं antonym की अगर हम बात करें तो antonym में दोस्तों आप इसको बोल सकते हैं सोलम और आप इसको बोल सकते हैं सिग्निफिकेंट। ऐसी चीज़ जिसका बहुत ज़्यादा महत्व है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is significant. तो ये दोनों antonym दोस्तों आप इस वर्ड के लिए देख सकते हैं जो कि है फ्रिवोलस।
आगे दोस्तों हमारा वर्ड है फ्रुगैलिटी। फ्रुगैलिटी क्या होता है दोस्तों? फ्रुगैलिटी का मतलब होता है एक ऐसी क्वालिटी दोस्तों जहाँ पर आप चीज़ों को वेस्ट करने से बचते हैं या बहुत ज़्यादा एक्सपेंड you know बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस से जहाँ पर आप बचते हैं, तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों फ्रुगैलिटी। तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा इकॉनमी और प्रोविडेंस। इकॉनमी यानी कि आप सब सोच समझ के चीज़ों को करते हैं, वहाँ पर बनाते हैं, उसे वेस्ट नहीं करते हैं। प्रोविडेंस को दोस्तों आप इसी वर्ड के सेंस में देख सकते हैं। वहीं इसके antonym की दोस्तों अगर हम बात करें तो antonym के लिए दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं लेविशनेस और एक्स्ट्रावेगेंस। लेविशनेस क्या होता है? सोच समझ के बिना सोचे समझे पैसा ख़त्म करते जाना, उड़ाते जाना। एक्स्ट्रावेगेंस का मतलब भी वही होता है कि जहाँ पर you know fifty की रिक्वायरमेंट है वहाँ हंड्रेड स्पेंड कर देना, जहाँ हंड्रेड की रिक्वायरमेंट है वहाँ टू हंड्रेड कर देना। या आप लोगों ने देखा होगा जो कई ऐसे गेस्ट आते हैं हमारे घर पे जो पेस्ट का यूज़ करते हैं और जितने पेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं होती टूथपेस्ट की, वो उससे ज़्यादा टूथपेस्ट निकाल लेते हैं और आधा जो है वो ज़मीन पर गिरा देते हैं फ्लोर पर। तो वो क्या होता है? एक्स्ट्रावेगेंट होता है, ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करना और उसको वेस्ट करना, that is extravagance. तो फ्रुगैलिटी के लिए दोस्तों जो antonym है वो आप यूज़ कर सकते हैं लेविशनेस और एक्स्ट्रावेगेंस। अगला जो वर्ड है दोस्तों वो है हमारा गैदर। गैदर का दोस्तों सिनोनिम आप देख सकते हैं कन्वर्ज और हडल। गैदर यानी इकट्ठा करना। वहीं दोस्तों अगर हम इसके antonym की बात करें तो आप इसके antonym के तौर पर देख सकते हैं डिस्पर्स और डिसेंबल, यानी कि फैला देना, बिखेर देना किसी चीज़ को पूरी तरह से। अगला जो दोस्तों वर्ड है हमारा वो है ग्लूम। ग्लूम का मतलब क्या होता है दोस्तों? ग्लूम का मतलब होता है you know बुझ जाना, पावर कम हो जाना या वो चमक ख़त्म हो जाना, ठीक है, वो एनर्जी ख़त्म हो जाना, that is gloom. इसका सिनोनिम दोस्तों आप देख सकते हैं ऑब्स्क्योरिटी और डार्कनेस यानी कि अंधेरा, ठीक है। इसके लिए अगर आप antonym की बात करें तो आप देख सकते हैं डिलाइट और मर्थ। डिलाइट यानी कि बहुत ज़्यादा आप खुश हो जाते हो, चेरिश हो जाते हो। चेरिश कब होते हो आप? जब एनर्जी लेवल बढ़ता है तो खुशी बढ़ती है, या जब रोशनी निकलती है तो खुशी बढ़ती है। इस तरह से आप देख सकते हैं डिलाइट से जोड़ के। इसके अलावा आप इसको मर्थ भी बोल सकते हैं। मर्थ का सेंस भी सेम होता है यहाँ पर कि आप जो है ग्रो करते हैं उस अंधेरे से, आप डार्कनेस से बाहर निकलते हैं, that is मर्थ। कुछ और वर्ड की दोस्तों बात करते हैं। अगला हमारा वर्ड है ग्लट। इसका मतलब होता है दोस्तों किसी चीज़ को भर देना। इसके सिनोनिम के तौर पर दोस्तों आप देख सकते हैं स्टफ या फिर सेटिएट, और इसके antonym के तौर पर दोस्तों आप देख सकते हैं स्टार्व या फिर एब्सटेन। स्टार्व होता है दोस्तों भूखा मार देना या किसी चीज़ को भूख मतलब खाना ना देना किसी को, और एब्सटेन होता है दोस्तों किसी को उस चीज़ से वंचित कर देना या उसे आगे ना आने देना या उसे पॉसिबिलिटीज़ या अपॉर्चुनिटीज़ को ना देना, तो वो जाता है दोस्तों एब्सटेन। आगे जो वर्ड है दोस्तों वो है गॉर्जियस। बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल, सुंदर, बहुत ज़्यादा अच्छा वो होता है गॉर्जियस। सिनोनिम के तौर पर आप देख सकते हैं मैग्निफिसेंट, डेजलिंग आप देख सकते हैं। वहीं antonym के तौर पर हम बात करें तो वो जाएगा डल या फिर अनप्रिटेंशियस। अनप्रिटेंशियस दोस्तों एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। अनप्रिटेंशियस दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं गॉर्जियस के लिए एज एन antonym.
आगे जो वर्ड है दोस्तों वो है ग्रेशियस। ग्रेशियस अगेन एक वर्ड है जो कि गॉर्जियस से मिलता जुलता है, तारीफ करने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों आप ले सकते हैं सिनोनिम के तौर पर कर्टियस या फिर बेनिफिशिएंट, ठीक है। कर्टियस जो होता है बहुत ज़्यादा मतलब तमीज़दार जो होता है उसको हम बोलते हैं कर्टियस, यानी कि पैर छूना या गुड मॉर्निंग ग्रीट करना या फिर you know knock करके अंदर आना, छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं दोस्तों वो अगर ऐसे जो चीज़ें जो फॉलो करता है व्यक्ति उसको हम बोलते हैं कर्टियस। ऐसे ही दोस्तों होता है बेनिफिशिएंट। बेनिफिशिएंट का मतलब भी सेम होता है दोस्तों, वहीं इसका उल्टा कर दें तो हो जाएगा रूड और अनफॉरगिविंग। ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा रूड है, कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है, हमेशा अकड़ में रहता है, गुस्से में रहता है, बदतमीजी से बात करता है, ऐसे व्यक्ति को हम बोलेंगे रूड। या फिर अनफॉरगिविंग, जो जल्दी माफ़ नहीं करता है, बातों को लेकर बैठ जाता है, that is unforgiving. कुछ और वर्ड की दोस्तों हम बात करते हैं। अगला जो वर्ड है हमारा वो है ग्रिसली, यानी कि बहुत ज़्यादा जो अत्याचार करता हो या बहुत ज़्यादा you know जिसके अंदर उस तरीके से फीलिंग्स ना हो, बिना सोचे समझे किसी का नुकसान कर देना, किसी को you know उल्टा सीधा बोल देना, लड़ना छोटी छोटी बात पर, तो वो हो जाएगा दोस्तों आपका ग्रिजली। <clears throat> Synonym के तौर पर दोस्तों आप देख सकते हैं डिस्गस्टिंग, ठीक है, एक वर्ड होता है आप सभी ने सुन रखा होगा डिस्गस्टिंग। इसके अलावा दोस्तों आप इसको बोल सकते हैं एट्रोसियस, यानी कि बहुत ज़्यादा जो अत्याचारी होता है that is atrocious. इसका जो antonym हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा प्लीजिंग, बहुत ज़्यादा जो you know जिसके आसपास रहना अच्छा लगता हो, जिसका जो व्यवहार है वो बहुत ज़्यादा मिलनसार हो, हंसी मजाक करने वाला हो, तो वो जाता है प्लीजिंग और अट्रैक्टिव। आगे बात करें दोस्तों, अगला जो वर्ड होता है ग्रज। ग्रज क्या होता है? किसी बात को लेकर बैठ जाना, उसी बात को रिपीट करते रहना, बार बार ताना देना उस बात का, ठीक है, उस बात को आपको याद दिलाना कि तुमने ऐसा किया था, देखो तुम हर बार ऐसा ही करते हो, और आपकी कमियों पर फोकस करना, that is grudge. इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा हेट्रेड या फिर एवर्जन, ठीक है, दोनों वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं सिनोनिम के तौर पर। antonym के तौर पर आप यूज़ कर सकते हैं बेनेवोलेंस या फिर अफेक्शन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप उस चीज़ को बढ़ावा देते हैं, यानी कि मोटिवेट करते हैं, आप कमी नहीं निकालते हैं किसी की, बातों को लेकर नहीं बैठते हैं किसी की, आप जो है उनमें पॉजिटिव साइड देखते हैं, that is benevolence and affection. आगे कुछ और वर्ड हैं दोस्तों, तो आगे जो वर्ड है वो हमारा गुइल। गुइल में क्या होता है दोस्तों, ये होता है कोई बहुत ज़्यादा जो अपना दिमाग लगाता हो, चालाकियाँ बहुत करता हो या चतुराई बहुत ज़्यादा दिखाता हो, उसको हम बोलते हैं गुइल दोस्तों। इसके सिनोनिम के तौर पर आप देख सकते हैं कनिंग और डिसीट, ठीक है, कनिंग बहुत ज़्यादा चालाक, डिसीट धोखा देने वाला। antonym के तौर पर आप देख सकते हैं ऑनेस्टी और फ्रैंकनेस, यानी बहुत ज़्यादा जो ईमानदार हो और जो बहुत ज़्यादा फ्रैंक हो, यानी कि अपनी बात तो कह देता हो, छुपाता ना हो, आपको ट्रिक ना करता हो, that is frankness. तो antonym हो जाएगा दोस्तों आपका ऑनेस्टी एंड फ्रैंकनेस।
आगे कुछ और वर्ड की दोस्तों बात करते हैं। आगे कुछ वर्ड हैं दोस्तों हमारे जेनरोसिटी। जेनरोसिटी क्या होता है दोस्तों आपका? जेनरोसिटी होता है दोस्तों ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा जेनरस हो, बहुत ज़्यादा दयालु हो, काइंड हो, ठीक है, काइंड हार्टेड हो, जो कि अच्छा काम करने के लिए इतना ज़्यादा सोचता ना हो कि मैं करूं या ना करूं। तो that is generosity एक क्वालिटी हो जाता है व्यक्ति का कि उसकी जो क्वालिटी है वो कैसी जेनरोसिटी है। सो, इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा अल्ट्रुइज्म, ठीक है, और इसके अलावा हो जाएगा बाउंटी। अब ये दो वर्ड शायद आप लोगों ने ना सुने हो तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, अल्ट्रुइज्म और बाउंटी। जेनरोसिटी के लिए दोस्तों आप इन दो वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। antonym की बात करें तो वो जाएंगे स्टिंजिनेस और ग्रीड। स्टिंजिनेस क्या होता है कि पैसा निकालना ही नहीं चाहते हो आप जिनसे, कुछ भी हो जाए, और ग्रीड होता है कोई लालची व्यक्ति, ठीक है, जो अपना फ़ायदा देखता हो बस, तो वो जाएगा ग्रीड, ठीक है। तो ये दो वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं जेनरोसिटी के लिए एज antonym. दो और वर्ड के बारे में दोस्तों बात करते हैं, फिर वीडियो को हम आगे वाइंड अप करेंगे। अगला जो वर्ड है दोस्तों वो है हमारा जेन्युइन यानी कि रियल, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आप सिनोनिम के तौर पर देख सकते हैं एब्सोल्यूट और फैक्चुअल, ठीक है। एब्सोल्यूट का मतलब भी वही होता है बिल्कुल से, और फैक्चुअल यानी ऐसी चीज़ जो फैक्ट के बेसिस पर है, ठीक है, ऐसे ही नहीं है। उसके अलावा antonym के तौर पर दोस्तों आप देख सकते हैं स्प्यूरियस, ठीक है। स्प्यूरियस क्या होता है? ऐसी चीज़ जो कि बस हवा में उड़ाई उड़ाई है, उसका कुछ अता पता नहीं कहाँ से आई है, कैसे आई है, है भी या नहीं है। सो स्प्यूरियस वहाँ पर antonym के तौर पर आप देख सकते हैं। लास्ट में दोस्तों आज का जो वर्ड है हमारा वो है ग्लूमी, ठीक है। ग्लूमी क्या होता है दोस्तों? ग्लूमी होता है आपका थोड़ा सा कम चमकने वाला, जैसे ग्लूम हमने पढ़ा था उसी का जो वर्ड है दोस्तों वो है ग्लूमी, ठीक है। ऐसी चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा चमक ना रही हो या बहुत ज़्यादा दिख ना रही हो या रोशनी जो है उसकी वो इतनी ना आ रही हो, that is gloomy. Synonym के तौर पर आप देख सकते हैं ब्लीक। ब्लीक का मतलब होता है हल्का, ठीक है, और क्लाउडी का मतलब होता है बादल जब होते हैं, सूरज की रोशनी उस तरीके से आपको नहीं दिखती है, so that is cloudy. Unclear के तौर पे भी दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हैं कि कोई चीज़ जो है वो साफ तौर पर आपके सामने नहीं आ रही है कोई बात, तो वहाँ पर आप ग्लूमी को यूज़ कर सकते हैं वर्ड के तौर पर या एक्सप्रेशन के तौर पर। इसके अगर हम antonym की बात करें वो जाएगा दोस्तों गे, ठीक है, और उसके अलावा दोस्तों जाएगा ब्राइट। तो ये दो वर्ड दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं ग्लूमी के लिए। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम इतने ही सिनोनिम antonym के बारे में बात करते हैं। अगले सेगमेंट में दोस्तों हम और आपके लिए ऐसे ही कुछ और सिनोनिम antonym लेकर आएंगे। तो इसलिए दोस्तों हमारे वो दोस्त जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास बने बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, जिससे कि आप आने वाला वीडियो मिस ना हो। तो वीडियो में दोस्तों आप सभी अंत तक जुड़े रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।